देश के गद्दारों वाला स्लोगन पुराना हो गया गोली मारो जूता मारो अब इससे बात नहीं बन रहें सामान खरिदवाने की मना ही चो कर रहे हैं कि मुसल्मानों से इस मुल्क में सामान मत खरिदो इससे भी बहुत कुछ नहीं बात बनी तो प्रमोशन मिल रहा है उनको कि और कोई नया स्लोगन आप रेज करो ताकि वो 30 सेकंड की रिल्स से ले करके वटसेप पर गाउं गाउं तक वो जो जहरीले नफरत के संदेश फैलाये जा रहे हैं जिससे इस मुल्क को पूरी तरह तबाह किया जा रहा है वो और अच्छे से फैलाया जा सके तो कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि इस समय सरकार बीजेपी की है इसी का विरोध कर लो देश बच जाएगा गोया इसके पहले बचा रहा हो तो इनकी चिंता थी कि अगर ये नहीं होंगे तो कौन होगा नहीं नहीं लोग तयार हो रहे हैं सर पहले कोई एक देवता को मानेगा उसका मंदिर बनवाएगा तो दूसरा कोई IIT रिटर्न भी आएगा और वो कहेगा नोट पर इनकी तस्वीर लगा दो उसको दर जाएगी तयार हो चुके हैं लोग पड़े लिखे लोग और उनको ये लग रहा है उनके प्रवक्ताओं को लग रहा है कि हम तो बीजेपी को काटने के लिए उनसे ज़्यादा कटर हिंदू बन गए अब बीजेपी विरोध करके दिखाए उनका क्या जो इस पूरी डिबेट में है नहीं तो तयाग हो गए हैं लोग और बहुत संभावना है कि बहुत जल्दी वो राश्ट्री पार्टी का दरजा पा जाएं बहुत जल्दी पूरी मेनिस्ट्री मीडिया ये दिखाने लगे गर पूजी उनके पीछे से ये कहने लगे कि ने ने वाकई देश में बहुत माहौल ख कहीं ऐसा तो नहीं कि कुछ चंद व्यक्तियों या किसी पार्टी या संगठन का विरोध करने लग जाएं इससे खत्रा नहीं टहलेगा हमें उस प्रवित्ती का विरोध करना है जिसकी वज़े से उस कुरसी पर जो भी बैठता है वो दलेत, पिछड़ा, आदिवासे, मुस कह रहे थे अभी कि नयाए पालिका, अब क्या हुख उस पे बात की जाए, बड़े बड़े जज, बड़े बड़े वकील, पता नहीं इसी देश में संभव है कि किसी तड़ी पार्ट के आप वकील हों और फिर कुछ दिन बाद आप चीफ जश्टेस अफ इंडिया, इट से कालबाद आने वाली पीडियों को क्या जवाब देंगे, अगर आज ये प्रेस कांफरेंस नहीं किये, उन्हीं में से कोई एपक्ति जाकर राम मंदिर का फैसला सुनाया, और अगले दिन रासभा की सपत ले लिया, कहां गई वो नेतिक था, जिससे हम कभी-कभी उसके शरी खतम नहीं होगी, कुछ जज निकल के बाहर आएं, और इस समय क्या हो रहा है, और मतलब सोचे ने, संस्थाओं को इतना कमजोर कर दिया गया है, कि दिन रात टीवी पर बैठ कर दंगाई, नफरती, डिवेट करने वाला एंकर, जिस दिन सरकारी प्रवक्ता से एक वाही मिलने लगती है, कि देखो ये कितना अच्छा पत्रकार है, हम यहाँ पहुँच गए हैं, बाकि वो दिन रात, इसी तरह कई वार ऐसा तो नहीं कि हम लोग शायद अपने को खुश रखने के लिए, अपने को दिलासा दिलाने के लिए, इस तरह कि आयोजन कर रहे हैं यह आयोजन जरूरी है, मैं जानता हूँ कि कितना जोखे मुठा कर लोग यह आयोजन करते हैं, और हम लोग भी जो यहाँ बैठे हैं, ठीक का प्रिफसर सहाब ने की फाइल तो बनी है, बनी हुई है, उसमें नहीं पनने जुड़ेंगे, कि आज की बैठेक में क्या-क्या बोला गया, जी हाँ इस बैठेक में यह सवाल पूछा जा रहा है, कि आपकी नयपालिका पर हमें भरोसा कैसे हो, बतावर देश का नागरे, जिस नयपालिका में कोई रिजर्विशन है, आज तक इस देश में रिजर्विशन को गालियां कितनी दी गई, अच्छा जिसको गाली पढ़ती है न, उससे पूछिए कि उसके उपर क्या गुजर रही है, और अलग-अलग समय में अलग-अलग लोग निशाने पर रहते हैं, और वो लोग आज यह कह रहे हैं, कि जुडीशरी में कोलिजियम सिस्टम नहीं खतम होना चाहिए, कोलिजियम सिस्टम में कौ उतरप्रदेश से ले करके, या देश के कई हाई कोर्ट से ले करके, सुप्रिम कोर्ट के तमाम नियाए धीशों के सामने एक सवाल रख रहा हूँ, आपके जुडीशरी के लिए तो यह कहा गया कि, कोई मुल्जिम छूट जाए, वो चलेगा, कोई अपराधी बरी हो जाए वो चलेगा, कोई निरपराध को सजाने मिलने चाहिए, नियाय का इस्तक्बाल बचा रहे है, अगर इस बात को जो नहीं समझते, उन्हें इस मुल्क की जेलों में जाकर देख लेना चाहिए, कौन जेल में कैद है, हम भले इस से हिम्मत दे रहे हैं अपने को, ऐस आज की ब हैं, मगर वो चुप हैं, वो अच्छे प्रफसर बने बटे, वो अच्छे विद्यार्थी बने बटे, वो अच्छे परिवार के पिता अपोत्र भाई बहन बने बटे, बहुत अच्छे लोग हैं, मेरे विश्व द्याले में बहुत अच्छे लोग हैं, लेकिन उसे विश् आज अच्छा किसके लिए वो सारे खामोश लोग हैं और होता यही है मैं फिर से कहा रहा हूँ इस तरह कायोजनों मैं मैं केवल एक बात कहने आया हूँ हम नहीं बचा पार है प्रुफसर साही बाबा को प्रुफसर हनी बाबू को अनन्तिलतुपडे को उमर खालिद को मगर हम यहां इसलिये खड़े होते हैं और बार बार मिलते हैं और बार बार की कारिकम करने की जरूत है ताकि हम खूद को एक हिम्मत दे सकें कि जब सब खामोश हो रहे हैं जब मुल्क के हुक्मरा कहते हैं जुको और लोग रेंगने लगें उस वक्त हम एक दूसरे से हिम्मत लेने आते हैं कि नहीं सारे लोग रेंग नहीं रहें कुछ लोग हकुक की बात कर रहें और जो जेल में हैं इस बात को इस मुल्क के निजाम को सामने दिल्ली में खड़े होकर पर हम ये कहते हैं कि जेल में जीने होना चाहिए वो कुर्सियों पर हैं और मैं इस बात को ये कहते हुए कि इन सारे लोगों को बरी किया जाना चाहिए और कोलिन एक बात कह रहे थे मैं वही सोच रहा हूँ वो तो पड़े लिखिये समझदार वकील हैं वो कह रहे थे कि अब इस मुलक में सम्विधान सम्मत बाते करना भी खत्रे से खाली नहीं है बिलकुल ठीक बात है और पुरुणा ने जो जो इस देश के ग्री मंत्री और प्रधान मंत्री के बयान का जिकर किया कि हमें हर तरह के नकसलियों को खत्म करना है असल में उनकी मंचा है कि हर सवाल पूछने वाले को खत्म किया जाए मगर हम यह सवाल पूछते रहेंगे कि हम इनके साथ खड़े हैं और इस देश के आम आवाम और मैं बिलकुल सहमत हूँ कि इस मुल्क के आम आवाम को इस बात को समझाने के जरूत है कि जो जेल में हैं वो बुरे नहीं वो आपके लिए लड़ रहे हैं क्योंकि कल जो जेल में थे वो आज हमारे नायक है कल जिनको जेल में डाला गया जिनको भासी पलटकाए गया वो आज हमारे नायक है और जो माफी मानते थे उनको लाग कोशिश कर लो माफी मांगने वाले कभी नायक नहीं बन पाएंगे आज आपकी सत्ता है आप किसी को भी नायक बना लो मगर जो हमारे हिस्से के लड़ाई लड़ रहे हैं हम उनके लिए बोलने आए हैं और उससे बड़ी बाद हम अपने लिए बोलने आए हैं और हम चाहते हैं कि इन सब ही बन्दियों को ततकाल रहा किया जाए ताकि ये मुल्क और इसके आईन को बजाया जा सके बहुत शक्रया